सीरियल punyashlok ahilyabai के आज के एपिसोड में दिखाया जाता है। Ahilya हरकबाई से बोलती है कि छोटी आई मुक्ता की शादी के लिए राजकोष से उतनी राशि निकाली जाएगी जितनी की तय हुई थी, लेकिन इस उपलक्ष्य में वो धनराशि लोगों की सहायता के लिए इस्तेमाल होगी। इससे उनके जीवन में फिर से एक बार खुशहाली लौटेगी और इस वक्त ये बहुत जरूरी है। ऐसा करने से वो राज परिवार को अपना मानेंगे और इसके बदले हम उनसे अपनी बेटी के लिए आशीर्वाद मांगेंगे। और मुझे पूरा भरोसा है छोटी आई कि ये आशीर्वाद मुक्ता और यशवंत के जीवन में उन्नति जरूर लेकर आएगा। और तभी हरकुबाई बोलती है कि Ahilya धन्य वो राज्य है और धन्य वो देश जिसे तुम्हारी जैसी रानी मिली और धन्य वो प्रजा जिसे तुम्हारे जैसी आई मिली। और इसके बाद दिखाया जाता है अब्दाली ने Malharao और जनकोजी को बांध कर रखा होता है। और तभी अब्दाली नजीम से बोलते हैं कि कहो जो कहना है, उसके बाद करना भी तो है। और तभी नजीम बोलता है कि मेरे जाबाज सिपाहियों, गौर से देखो, यह Malharao होलकर और ये इनके साथी जनकोजी, या यूं कहें कि मराठा। इनका कहना है कि एक मराठा सौ दुश्मनों पर भारी है, पर ये तो इतने से सैनिकों पर भी भारी नहीं पड़ रहे हैं। अफसोस है इस बात पर कि आप इन पर नहीं बल्कि आपकी हंसी इन पर भारी पड़ रही है। और तभी सभी लोग जोर जोर से हंसने लगते हैं। और तभी नजीम बोलता है कि आज के बाद ऐसा कहने वाला कोई मराठा नहीं बचेगा। तो हजूर क्या कहते हैं, कहानी खत्म करें? और तभी नजीम एक सिपाही को बुलाता है और बोलता है कि देखो Malharao, ये एक मामूली सा सिपाही अब ये तुम्हारी गर्दन काटेगा। तो जैसे ही वो सैनिक तलवार उठाता है और तभी पीछे से उसकी पीठ पर तीर लगता है और वो नीचे गिर जाता है। और इसके बाद एक एक करके अब्दाली के सैनिकों को तीर लगने शुरू हो जाते हैं। और यह देखकर अब्दाली चौंक जाता है और अपने सिपाहियों से बोलता है कि उस तरफ पेड़ के पीछे जाओ। और इसके बाद दिखाया जाता है Malharao व्यापारियों के पास बैठकर सामान देख रहा होता है। और तभी यहाँ पर Ahilya आती है। तो Malharao व्यापारियों से बोलते हैं कि आप थोड़ी देर बाहर जाइए, मैं आपको बुलाता हूँ। और तभी वो व्यापारी बाहर चले जाते हैं। तो Ahilya Malharao से बोलती है कि ये सब क्या है Malharao? तो Malharao बोलता है कि ये सब मुक्ता की शादी की तैयारी आई सब, और ये तो कुछ नहीं है, कश्मीर से फूल आ रहे हैं, ईरान से इत्र और रेशमी कपड़े भी, पूरे वाड़े को सजा देंगे हम। तो Ahilya बोलती है कि तुम्हें पता भी है कि इस वक्त हमारे वाड़े के बाहर क्या हो रहा है? तुम जानते हो कि हमारे मालवा में इस वक्त क्या दशा है, किस हाल में जी रहे हैं हमारे लोग, तुम्हें कुछ भी पता है? वहाँ पानीपत में अब्दाली के साथ युद्ध चल रहा है, तुम्हारे आजबा बिना रसद के संघर्ष कर रहे हैं, उनके और पूरी मराठा सेना के प्राण संकट में हैं। क्या तुम जरा सा भी अंदाजा लगा सकते हो कि इस वक्त यह स्थिति कितनी गंभीर है? और पानीपत की तो बात ही क्या, यह अपनी प्रजा का जीवन पानीपत की तरह हो गया है, सिर्फ पानी पीकर उन लोगों को गुजारा करना पड़ रहा है। दाने दाने को मोहताज है जनता, और ना जाने कितने लोगों के सर पर तो छत ही नहीं बची है, और तुम ये सब क्या कर रहे हो? और इसके बाद दिखाया था दो मराठा सेना अब्दाली की सेना को तीरों से मार रहे होते हैं। और तभी अब्दाली अपने सैनिक से बोलता है कि तुम इन पर नजर रखो, हम अभी आते हैं। और इसके बाद दिखाया जाता है Ahilya Malharao से बोलती है ये सब तुम किसे दिखाना चाहते हो? तो Malharao बोलता है कि ऐसा इसमें कौन सी बड़ी बात है, युद्ध में तो ऐसा होता ही रहता है, ये तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, तो इसमें इतना जज्बाती होने की क्या जरूरत है। अब दूसरों का दुख देखकर हम अपनी खुशियों का गला तो नहीं घोट सकते ना, और ऐसा कौन करता है सब? तो Ahilya बोलती है कि एक सच्चा इंसान ऐसा करता है Malharao, वो ना ही अपनी खुशियों का गला घोट देता है और ना ही दूसरों के दुखों पर ठहाके लगाता है, और अपनी हद में भी रहता है। अच्छा होगा कि तुम भी अपनी हद में रहो।
और एक सच्चे इंसान बनो। तो Malharao बोलता है कि ठीक है सब हम हैं झूठे इंसान, लेकिन अभी आप जो हमें सुना रही हैं और जो आप हमारी और मुक्ता की खुशियों के साथ करने जा रही हैं, उसमें तो कोई नई बात नहीं है ना। आज तक जब भी आपके बच्चों ने अपनी खुशियों के लिए कुछ मांगा है, आपने तब तब जनता की दुहाई देकर हमसे वो सारी खुशियाँ छीन ली है और आज भी आप वही कर रही हैं। और इसके बाद दिखाया जाता है वो दो मराठा सैनिक Malharao और जनको जी के पास आते हैं और अब्दाली की सेना को मारकर Malharao और जनको जी को बचा लेते हैं और तभी Malharao सरकार तलवार लेकर अब्दाली की तरफ जाने लगते हैं। तो जनको जी बोलते हैं कि नहीं Malharao सरकार, समझदारी इसी में है कि हम यहाँ से निकल जाएं, आइए चलिए। तो सभी लोग वहाँ से भाग जाते हैं और तभी यहाँ पर अब्दाली और नजीम आता है। तो नजीम बोलता है कि वो ज़्यादा दूर नहीं गए होंगे जनाब, चलिए उन्हें पकड़ते हैं। और इसके बाद दिखाया जाता है Ahilya Malharao से बोलती है कि ये मामला सिर्फ तुम्हारा नहीं है, हमारी पूरी की पूरी प्रजा का मामला है ये। मैं इस वक्त पैसों की बर्बादी को रोककर प्रजा के मुंह में निवाला डालना चाहती हूँ। इस वक्त उन्हें सहारा देने की बहुत ज़रूरत है, समझो Malharao. तो Malharao बोलता है कि बस आई साहब बस, आपके तर्क आपको मुबारक हो, हमें जो समझना है हम अच्छी तरह समझ रहे हैं। देखो ऐसा आपने हमारे साथ जो करना था कर लिया, लेकिन अब हम आपसे विनती कर रहे हैं, आप मुक्ता के साथ ऐसा मत कीजिए। शादी है मुक्ता की कोई जन्म दिवस नहीं कि इस साल नहीं मनाया तो अगले साल धूमधाम से मना लेंगे। मैं मुक्ता को उसके जीवन की सबसे बड़ी खुशी देना चाहता हूँ। तो Ahilya बोलते कि पैसों से खुशियाँ नहीं खरीदी जाती Malharao, किसी और को सुकून देकर जो खुशी मिलती है वो असली खुशी होती है। और इसके बाद दिखाया जाता है Malharao और जनको जी भाग रहे होते हैं और तभी Malharao सरकार भागते भागते हाफने लगते हैं। तो जनको जी बोलते हैं कि क्या हुआ सरकार, आप ठीक तो है ना? तो Malharao बोलते हैं कि नहीं जनको जी, हम इस तरह भाग नहीं सकते, थोड़ी देर और भागेंगे तो हमारी सांस फूल जाएगी, हमें उनके साथ मुकाबला करना होगा। तो जनको जी बोलते हैं कि नहीं, मैं आपको ये जोखिम नहीं उठाने दूंगा, हम केवल चार हैं। तो Malharao बोलता है कि हाँ वो सब तो ठीक है, लेकिन ये सब पहले सोचना चाहिए था, हमें यहीं रुककर उनका मुकाबला करना होगा और ये हमारा आदेश है। और तभी सैनिक बोलता है कि माफ़ी सरकार, लेकिन आप जनको जी सरदार के साथ यहाँ से निकल जाइए, हम यहाँ रुककर उनका मुकाबला करेंगे। तो Malharao बोलते हैं कि नहीं, हम अपने साथियों को अकेला छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। और इसके बाद दिखाया जाता है अब्दाली देखता है कि Malharao और जनको जी भाग रहे होते हैं और तभी अब्दाली उन पर तीर चला देता है। लेकिन जैसे ही अब्दाली पास जाकर देखता है तो वो Malharao और जनको जी नहीं बल्कि मराठा सैनिक होते हैं। और तभी अब्दाली नजीम से बोलता है कि उन्होंने हमें बेवकूफ़ बनाया है। और तभी फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जनको जी Malharao सरकार से बोलते हैं कि ये ठीक नहीं है, ये कोई बहादुरी नहीं है, ये आत्महत्या कहलाएगी। और बात को समझी, आपका जीवित रहना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और अगर हमारे जैसे सैनिक मालवा पर न्यौछावर हो भी गए तो कोई बात नहीं, और पैदा हो जाएंगे, लेकिन अगर आपको कुछ हो गया तो मालवा अनाथ हो जाएगा। मुगलों को सबक सिखाने के लिए आपका जीवित रहना बहुत ज़रूरी है। और तभी वो सैनिक बोलता है कि मान जाइए सरकार। और तभी Malharao उनकी बात मान जाते हैं और उन्हें अपने वस्त्र पहना देते हैं। और तभी वो सैनिक बोलते हैं कि आज मैं धन्य हो गया सरकार, इन वस्त्रों में मुझे मालवा के लिए प्राण न्यौछावर करने का मौका मिल रहा है, इससे ज़्यादा सुकून भरी मौत कहीं नहीं। और तभी Malharao उनको गले लगा लेते हैं और बोलते हैं कि मालवा के इतिहास में तुम्हारा नाम स्वर्ण अक्षरों से लिखा जाएगा। तो इसी के साथ ही आज के एपिसोड खत्म होता है। तो वीडियो पसंद है तो लाइक करें और इस तरह के अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।